आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्रोड़क्ट मास्टर फॉर गार्मेंट स्टोर के बारे में रिटेलर्स और होलसिर्स के लिए बना रिटेल ग्राफ सॉफ़एर सभी क्लोधिंग, गार्मेंट और टेक्स्टाल बिजनस स्टोर के लिए सलूशन प्रोवाइड करता है एक तरफ ये इन्वेंटरी को बेस्ट वे में मैनेज करता है और वहीं दूसरी और लोजिस्टिक के साथ साथ परचेस प्रोसेस को भी इजी बनाता है कह सकते हैं कि ये स्टोर मैनेजमेंट प्रोसेस में एफिशेंसी लाता है डिटिल ग्राफ में प्रोड़क्स को मैनेज करना बेह दीजी है सिर्फ कुछ स्टेप्स की जरिए हम प्रोड़क्स को एड़ कर सकते हैं यह Used Product Numbers को भी सपोर्ट करता है तो चलिए जानते हैं Product Master के बारे में सबसे पहले इटिलगाव सौफट्वेर में Masters Menu चूज करेंगे यहां Inventory Options से Product को Select करेंगे इसके लिए Shortcut Keys, Ctrl F1 भी प्रेस कर सकते हैं यहां Garment के Listing शो होगी और साथ ही उनकी Quantity भी यहां Check कर सकते हैं New Products Add करने के लिए New Button पर क्लिक करेंगे Open हुई Window में Details फिल करेंगे और जो Box Star Marked है उन्हें फिल करना जरूरी है जैसे Marketing, Category और Product Example के तौर पर हमने सबसे पहले Marketing में एक Name सेलेक्ट किया और अगर आप कोई दूसरा नया Marketing Group क्रेट करना चाते हैं तो यहां New Option के Help से Create कर सकते हैं अब Category में Product Category सेलेक्ट करेंगे यहां भी New Option से New Category क्रेट कर सकते हैं Brand Box में Print का Name फिल किया जाता है और Product में Product का Name वहीं आप Size और Strength के मुताबिक Product को Specify करेंगे अलियास में Product Define करती से मैं कोई Number या फिर कोई Code Insert करना चाते हैं तो इसे यहां Fill करेंगे ताकि बिलिंग के समय आपको यह Product Easily Available हो जाए वहीं Barcode Option में Product पर Already Show हो रहे Barcode को Scan करके Details Fill कर सकते हैं अगर आप खुद का Barcode Create करना चाते हैं तो इसे Blank रखेंगे अब Name to Print में जो ने मापको Barcode पर Print करवाना है वो Mention करेंगे फिर Addless Discount में अगर कोई Discount आपको देना है तो वो आप यहां Fill कर सकते हैं फिर Shelf Number में Product की Shelf 5 Detail Fill करेंगे वहीं Stock Location में आपके Business के अगर कोई एक से जादा Locations है तो वो यहां Select कर सकते हैं और इसे के साथ Attribute में अगर आपको कोई इस Product की Additional Information देनी है तो वो आप यहां दे सकते हैं HSN Code में Particular Product का HSN Code सेलेक्ट करेंगे आपको बता दे कि HSN Code को Invoice में Mention करना Compulsory है वहीं HSN Code के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप हमारा पहले से Uploaded वीडियो भी देख सकते हैं इसी तरह से Sell Stacks, Purchase Stacks सेलेक्ट करेंगे अब Minimum, Maximum Days और Minimum, Maximum Stop mention करेंगे जिसके Basis पर Reorder Generate कर सकते हैं अब Billing Unit में Product Unit फिल करेंगे के एक Package में Piece की Quantity कितनी है जैसे यहां एक Box में 7 Piece हैं तो इसे 7 Fill करेंगे अगर हमें Single Product Sell करना है तो यहां Cell Use पर ठिक मार कर सकते हैं फिर Default Rates Option में अगर कोई Default MRP और Cell Rate आप Set करना चाते हैं तो वो Amount आप यहां Fill कर सकते हैं इसी के साथ Description Box में आप चाहें तो Products Related Short Detail यहां Type कर सकते हैं अब Apply on Lot section में Size Option को Check Mark करेंगे और इसी के साथ ही Color Option को Check Mark करने से Product Purchase करते से मैं Color Choose किया सकता है वही Print Barcode Option से Barcode का Print Out दे सकते हैं अब Lot Details Option से जब भी Lot Purchase करेंगे तो Slot के Entry चेक कर सकते हैं Image Option से Product Image भी Upload की जा सकती है फिरम Save बटन पर क्लिक करके इस Process को Complete करेंगे तो यह था Product Master for Garment Store का Detail वीडियो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को Like करें और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें Thank you